By three square plus one by two cube plus one by three raise to four plus one by two raise to five plus one by three raise to six. अब इसमें मैं क्या करने वाला हूं, ये जो टू वाले टर्म्स है ना उसको साथ में रखता हूं। तो मैं इसको ऐसे लिखता हूं one by two plus one by two cube plus one by two raise to five plus dot dot dot, और इधर प्लस थ्री वाले terms one by three square, one by three raise to four, one by three raise to six dot dot. ठीक है, अब ये दोनों जीपी है, दो अलग अलग जीपी की सीरीज है। इसमें पहले वाले में आपका जो ए है वो हाफ है और जो आर है वो वन अपॉन टू स्क्वायर है, है ना। इधर one upon two raise to one है, इधर one upon two raise to three हो गया। तो आर क्या मिलेगा, R one upon two square हुआ। इधर भी देखो थ्री और फाइव है तो दो दो से बढ़ रहा है। इधर अगर हम देखें तो ए है वन अपॉन थ्री स्क्वायर और आर है वन अपॉन थ्री स्क्वायर। इधर भी देखो टू फोर सिक्स है, दो दो से बढ़ रहा है। तो अब ये दोनों सम ऑफ इंफिनिटी है। सम ऑफ इंफिनिटी का क्या फॉर्मूला है बच्चों, S N is equal to A upon one minus R. ये हमारा फॉर्मूला है सम ऑफ इंफिनिटी का। तो इज इक्वल टू पहले वाले टर्म का सम क्या होगा, तो half upon one minus one upon four कर दूं ना, ये वन अपॉन टू स्क्वायर है, तो इज इक्वल टू, अच्छा इधर प्लस भी करना है, सेकेंड टर्म का सम क्या होगा, तो one upon nine, one upon three square आपका ए है, divide by one minus one upon nine, ठीक है, वन माइनस आर। तो अभी इसको मैं सॉल्व अगर करूं, मैं इधर राइट में सॉल्व करता हूं, तो ये हो गया वन अपॉन टू और अपॉन थ्री अपॉन फोर होने वाला है, उसको मैं उल्टा कर देता हूं, four upon three plus one upon nine, नीचे एट अपॉन नाइन होने वाला है, उसको मैं उल्टा कर देता हूं नाइन अपॉन एट। तो ये टू टूज आर फोर यानी हो गया टू अपॉन थ्री प्लस नाइन और नाइन कैंसिल, ये हो गया वन अपॉन एट। अगर मैं इसका एलसीएम ले लूं तो सिक्सटीन प्लस थ्री अपॉन ट्वेंटी फोर यानी कि नाइनटीन अपॉन ट्वेंटी फोर मुझे आंसर मिल रहा है। तो नाइनटीन अपॉन ट्वेंटी फोर यानी ए, ये मेरा राइट आंसर है। ओके।